आज मैं मूदी जी की मन की बात सुन रहा था मूदी जी आज यही बोल रहे थे देखो पहला देश के प्रधान मंत्री ऐसे है जो ये तक बता रहे हैं कि हमें अपनी मात्र भासा से प्यार करना चाहिए जिसकी जो भासा हो से उस भासा को प्यार देना चाहिए ये पहले प्रधान मंत्री हैं जो कि हम भारतियों को अपनी भासा से प्यार करना सिखा रहे हैं आज ये विडंबना है हमारे देश की कि हम यदि हिंदी बोलते हैं तो लोग हमें मूर्ख मानते हैं नेगर आप विडिएसी भासा English बोलते हैं तो आपको बड़ा इंटरिजेंट माना जाता है जवकि चाईना में कोई इंगलिस नहीं बोलता है है अपनी मात्र भासा चाईनीज का प्रयोग करते हैं जापान में जैपनीज भास जैपनीज भासा का प्रयोग करते हैं वहां इंगलिस नहीं बोलते हैं कुछ देशों की भासा इंगलिस हैं सभी देशों की भासा इंगलिस नहीं है सब की अपनी-अपनी मात्र भासा है हम भारती लोगों को गर्व होना चाहिए कि हमारे देश में जो सबसे ज़्यादा भासा बोली जाती है, आज मोदी जी ने बताया, 120 भासाओं का प्रयोग भारत में होता है, हमारे यहाँ पंजाब की भासा अलग है पंजाबी, मलयालम, भारत की भासा मा की है, मैया की है, भगवान कृष्ण अपनी मा यसुदा को क्या कहते हैं, जूर से मैया जी, ओ मेरी मा, क्या कहते हैं भगवान, मैया, और आज के बच्चे क्या कहते हैं, मम्मी, अब मैं आपको मम्मी बोलूँ और फिर मैया बोलूँगा, आप सुनके बताना के कौन सच्छा लगा, जो आप बोलेंगे फिर मैं वही बोला करेंगा, मम्मी, यह हो गया मम्मी एक मम्मी ना विल्कुल खड़ा शब्द है खड़ी भासा है मतलब इसमें कोई अपनापन नजर नहीं आ रहा है क्यों मम्मी कोई अपनापन है आपको लग रहा है अपनापन नहीं लेकिन मैया हो मेरी माँ इसमें एक अपनापन है एक प्यार है एक प्यार की खुश्बू है, हाँ या ना मैया, आप किसी से कह दें मैया, सुनकी गदगद हो जाएगा मैया, वाह, मम्मी, कोई अर्थी नहीं निकल रहा है इसका, कोई स्वाध ही नहीं है इस भासा में, क्यों जी है लग रहा है आपको, एक अपने पन की खुश्बूनी, हमारे यहां की भासा है चाची, चाची मतलब एक अपना पन मेरी चाची है, और इंगलिस में आंटी, आंटी में कोई अपना पन है, नीरस भासा है, कोई रस नहीं है सुबह, इसलिए इंगलिस का ज्ञान होना चाहिए आपको, आप अच्छ से अच्छी इंगलिस बोलना सीखिए, बोला करिए, पर अपने मात्र भासा में अपने रिस्तों में इंगलिस ना डालिए, अपनी भासा करते हैं, आप लोग गुदू जी की प्रवसन पसंद आये हों, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो मि